हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Sanmay Prakash और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल Sarkari Job News. सबसे पहले इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखते हैं क्या क्या है इस वीडियो में। तो संयुक्त राष्ट्र में भारत की नई अस्थायी प्रतिनिधि कौन नियुक्त हुई हैं और ये पद क्यों इंपॉर्टेंट होता है? भारत ने वर्ष 2021 में कितना गोल्ड यानी सोना रिसाइकिल किया और रिसाइकिल करने के मामले में इंडिया की रैंकिंग क्या आ गई है? केंद्र सरकार ने 1 जुलाई से किस तरह के सिंगल यूज प्लास्टिक पर बैन लगा दिया है और क्यों लगाया गया है? Press council of India की पहली महिला अध्यक्ष कौन बन गई है? कुरोटेन गेम्स 2022 में किस भारतीय खिलाड़ी ने जेवलिन थ्रो में गोल्ड जीत लिया है? महिला क्रिकेट टीम की पूर्व कप्तान मिताली राज के ऊपर जो बनी बायोपिक फिल्म है उसका नाम क्या है? इसके अलावा कई और क्वेश्चन है, सब पर चर्चा करेंगे। और दोस्तों, अभी हाल ही में पश्चिम बंगाल पीएससी का एग्जामिनेशन हुआ है, ओके, और उसमें ढेर सारे क्वेश्चन करंट अफेयर्स के, एक एक क्वेश्चन जो हमने पढ़ाए थे आपको, जो हमने PDF में दिए थे आपको, वो सब आए हैं। और कई आप देख सकते हैं ये फोटोग्राफ, ये सब क्वेश्चंस पश्चिम बंगाल पीएससी में टकराए हैं। तो आप देख रहे होंगे, मैं आप, मैंने आपको कई बार बताया है और पूरा सबूत भी दिया है कि यूपीएससी हो या फिर बीपीएससी हो, यूपीपीएससी हो, रेलवे का एनटीपीसी हो, एसएससी का एग्जामिनेशन हो और अब पश्चिम बंगाल का पीएससी है, उन सब में क्वेश्चन धराधर करंट अफेयर्स के यहाँ से आए हैं जो मैंने आपको बताए हैं और PDF में जो दिए गए थे। ओके, तो बड़ी खुशी होती है जब तमाम स्टूडेंट्स शुक्रिया अदा करते हैं और वो अपना पूरा फोटोग्राफ ये भेजते हैं कि देखिए ये सब क्वेश्चंस आपके आ रहे हैं। तो देखते रहिए आप। चलिए शुरू करते हैं ये वीडियो और शेयर जरूर कर दीजिएगा। पहला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। संयुक्त राष्ट्र में भारत की नई अस्थायी प्रतिनिधि यानी एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है या कौन नियुक्त हुई है? केंद्र सरकार ने किसे नियुक्त किया है? आंसर होगा Ruchira Kamboj. ओके, न्यूज़ आप देख रहे हैं और ये 21 जून को नियुक्ति कर दी गई है। ठीक है, किसकी जगह ले रही हैं वो? तो टी एस तिरुमूर्ति की जगह ले रही हैं। ये रही Ruchira Kamboj और ये हैं अस्थायी प्रतिनिधि टी एस तिरुमूर्ति, जिनकी जगह पर अब ये आ रही हैं Ruchira Kamboj. तो टी एस तिरुमूर्ति का कार्यकाल समाप्त हो रहा है, तो कुछ ही दिन में अब Ruchira Kamboj जो है वो अस्थायी प्रतिनिधि के तौर पर कार्यभार संभाल लेंगे। वैसे केंद्र सरकार ने नियुक्ति कर दी है। इनके बारे में बताऊं मैं, ये 1987 बैच की आईएफएस अधिकारी हैं, यानी इंडियन फॉरेन सर्विस की। और इनको जब नियुक्ति दी गई अस्थायी प्रतिनिधि के तौर पर यूनाइटेड नेशंस में, उससे पहले वो भूटान की राजदूत थीं। उससे पहले कई और देशों में राजदूत रह चुकी हैं भारत की, जैसे दक्षिण अफ्रीका में भी रह चुकी हैं। ओके, और यूनेस्को में भारत की राजदूत या कहें अस्थायी प्रतिनिधि के तौर पर काम कर चुकी हैं यूनेस्को में। और आपको बताऊं कि रुचिरा भूटान में भारत की पहली महिला राजदूत रही हैं। मूलतः लखनऊ की रहने वाली हैं। यूनाइटेड नेशंस में जो अस्थायी प्रतिनिधि होता है, परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव इंग्लिश में कहते हैं, क्या काम होता है उनका और क्यों होते हो? देखिए, यूनाइटेड नेशंस में जितने भी मेंबर कंट्री हैं उनके डिप्लोमेटिक मिशन के हेड को यूनाइटेड नेशंस में परमानेंट मेंबर कहा जाता है। किसको कहा जाता है? तो जितने भी देश हैं उसके जो डिप्लोमेटिक मिशन होते हैं, मतलब कि चूँकि यूनाइटेड नेशंस है, बहुत बड़ा संगठन है, तो ऐसे में वहाँ पर कोई एक अधिकारी नहीं होता है, पूरी अधिकारियों की टीम होती है बहुत सारी, और उसके जो हेड होते हैं उनको कहा जाता है परमानेंट मेंबर, ओके, या फिर एम्बेसडर कह लीजिए उनको। और उनका जो दफ्तर है परमानेंट मेंबर का, वो अमेरिका के न्यूयॉर्क सिटी में जो यूएन की बिल्डिंग है उसी में होता है। तो सवाल है कि क्या है काम अस्थायी प्रतिनिधि का? एक तो काम है कि लीड करना जितने भी वहाँ पर डिप्लोमेट्स हैं इंडिया के उन सबको, और भारत की बातों को यूनाइटेड नेशंस के जो अलग-अलग हिस्से हैं, जैसे आपको महासभा हो गया, जनरल काउंसिल हो गया, इसके अलावा सिक्योरिटी काउंसिल हो गया, और तमाम जो अलग-अलग उसके हिस्से हैं यूनाइटेड नेशंस के ब्रांचेज हैं, उन सब में इंडिया की बात पुख्ते तौर पर वहाँ रखना। ओके, तो संयुक्त राष्ट्र की बात हो रही है यूनाइटेड नेशंस की। अभी सेक्रेटरी जनरल कौन है? महासचिव एंटोनियो गुटेरिस, मुख्यालय न्यूयॉर्क अमेरिका में है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं, और ये भी इंपॉर्टेंट है। अभी हाल ही में रिपोर्ट आई है वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल की। तो क्वेश्चन होगा कि वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल यानी डब्ल्यू जी सी, उसकी रिपोर्ट है, उसका नाम है गोल्ड रिफाइनिंग एंड रिसाइकलिंग। तो उसके अनुसार भारत वर्ष 2021 में गोल्ड की रिसाइकलिंग करने के मामले में किस स्थान पर रहा, रैंकिंग क्या रही है भारत की? आंसर होगा फोर्थ, फोर्थ रैंकिंग रही है। और ये रिपोर्ट किसकी है? तो वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल की है। एग्जामिनेशन पूछा जा सकता है कि गोल्ड रिफाइनिंग एंड रिसाइकलिंग जो रिपोर्ट है उसके अनुसार क्या रैंकिंग है। इसी से रिलेटेड अगला क्वेश्चन लेते हैं। वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल की रिपोर्ट के अनुसार भारत ने वर्ष 2021 में कितना गोल्ड यानी सोना रिसाइकिल किया है? आंसर होगा 75 टन। ओके, न्यूज़ भी आप देख रहे हैं, द हिंदू ने प्रमुखता से इसे प्रकाशित किया है। ओके, तो 75 टन ये रिसाइकिल किया गया है 2021 में, और ये रिपोर्ट अभी आई है 2022 में आई है। ओके, और इंडिया की रैंक क्या है? फोर्थ है। तो ये दो बातें आपको ध्यान में रखनी है कि इसमें इंडिया की रैंकिंग फोर्थ है और 75 टन रिसाइकिल किया गया है। और ये जो रिपोर्ट है वो 21 जून को आई है। अब कुछ आंकड़े भी देख लेते हैं किस तरीके से नंबर फोर्थ पर इंडिया है। तो ये पूरा आंकड़ा देख रहे हैं आप, और पिछले पाँच सालों का भी आंकड़ा पूरा दिया गया है इसमें डेटा में। ओके, तो 2021 का अगर हम डेटा देखेंगे तो नंबर वन कौन है, तो वह चाइना, 168 टन उसने रिसाइकिल किया। सेकेंड स्थान पर कौन है, इटली है, उसने 80 टन यानी 80 टन सोना रिसाइकिल किया है। ओके, तीसरे स्थान पर यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका है यानी अमेरिका यूएसए, वो 78 टन रिसाइकिल किया है। और फोर्थ स्थान पर है इंडिया, जिसने 75 टन रिसाइकिल किया है गोल्ड को। और अगर हम देखें पिछले कुछ सालों के तो 2019 से ये कम हुआ है, ठीक है। और पिछले पाँच साल का देखेंगे तो पाँच साल में कम रिसाइकिल हुआ है। 2021 में कोविड नाइन्टीन का बहुत असर था, शायद ये भी असर इसमें हो सकता है। ओके, तो ये बात क्लियर हो गई। अब सवाल है कि रिसाइकिल कैसे होता है, स्रोत क्या है रिसाइकिल करने के। देखिए कई सारे स्रोत हैं, तीन मुख्य तौर पे हैं। ज्वेलरी, जो ज्वेलरी है उसको रिसाइकिल किया जाता है क्योंकि उसमें चांदी भी होता है और भी कई धातु ज्वेलरी में होते हैं। इसके अलावा मैन्युफैक्चरिंग जो स्क्रैप होते हैं यानी कबाड़, उससे, और औद्योगिक जो स्क्रैप होते हैं उससे, तो उन सबसे रिसाइकिल करके गोल्ड वहाँ से निकाला जाता है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं और ये भी इम्पोर्टेंट है। केंद्र सरकार ने 1 जुलाई 2022 से किस तरह के सिंगल यूज प्लास्टिक की वस्तुओं पर बैन लगा दिया है? इसका उत्तर होगा उपरोक्त सभी। कौन-कौन से? Plastic stick, cutlery item, packaging और रैपिंग फिल्म, तो इन सब पर बैन लगा दिया है सरकार ने। ओके, और इंडियन एक्सप्रेस ने इस पर काफ़ी डिटेल में इस पर समझाया है, बताया है, जो मैं आपको बताऊंगा। ओके, तो किसने ये रोक लगाई है केंद्र सरकार में, किस मंत्रालय ने? तो पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय, उसने ये रोक लगाई है। वैसे तो इसका गजट नोटिफिकेशन पिछले साल ही यानी 2021 में ही जारी कर दिया गया था, लेकिन उसमें ये बात थी कि इसको एक साल के बाद लागू किया जाएगा, तो इसलिए 1 जुलाई से ये बैन लगाया जा रहा है। सिंगल यूज का मतलब यह हुआ कि वो प्लास्टिक वस्तु जिसका एक ही बार उपयोग किया जाता है, दोबारा नहीं किया जाता, फेंक दिया जाता है। ओके, तो प्लास्टिक स्टिक में क्या-क्या आते हैं, जैसे ईयरबड हो गया, बैलून का जो स्टिक होता है जिसे पकड़ते हैं आप, बैलून मार्केट में जो मिलता होगा बैलून फुलाया हुआ, तो वो स्टिक, कैंडी स्टिक हो गया, आइसक्रीम स्टिक हो गया, तो इन सब वस्तुओं का प्रयोग अब नहीं होगा। ओके, इसके अलावा क्या है, कटलरी आइटम जैसे कप, प्लेट, ग्लास, कांटे, चम्मच, चाकू, ट्रे, इन सब का अब प्लास्टिक का यूज़ नहीं कर पाएंगे आप। पार्टी में वगैरह में ये सब का यूज़ होता था पहले।
पैकेजिंग जो आइटम है, रैपिंग फिल्म है, मिठाइयों के डब्बे प्लास्टिक वाले, निमंत्रण कार्ड, सिगरेट के पैकेट प्लास्टिक है, वो सब नहीं चलेंगे। अन्य कई और कुछ वस्तुएं हैं जैसे पीवीसी बैनर जो कि 100 माइक्रोन से कम अगर है, और डेकोरेशन के लिए जो पॉलीस्टीरीन होता है वो सब अब नहीं चलेगा, वो सब पर बैन लगा दिया है केंद्र सरकार ने। ठीक है, अब सवाल है कि क्यों बैन लगाया गया है? क्योंकि इन वस्तुओं को इकट्ठा करना और रिसाइकिल करने में बहुत दिक्कत होती है और पर्यावरण के लिहाज से ये बहुत ही खतरनाक है। और ये माइक्रोप्लास्टिक हमारे भोजन के माध्यम से शरीर में पहुंच रहे हैं और शरीर को भी नुकसान पहुंचा रहे हैं, इसी वजह से ये बैन लगाया गया। ओके, तो अब सवाल है कि कौन ये रोक लगाएगा? तो देखिए, केंद्र सरकार की ओर से तो केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड यानी सीपीसीबी, और राज्य स्तर पर राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड यानी एसपीसीबी वो बैन की निगरानी करेंगे। अब सवाल है कि बैन का उल्लंघन करने वाले पर, प्रतिबंध का उल्लंघन करने वाले पर क्या जुर्माना या सज़ा है? तो पाँच साल की सज़ा हो सकती है, जेल की सज़ा, या एक लाख रुपए जुर्माना हो सकता है। तो ये इंपॉर्टेंट है, वैसे मैंने PDF में पूरा डिटेल दे दिया है। ओके, पाँच साल की सज़ा या एक लाख रुपए जुर्माना या दोनों हो सकता है। ओके, अब सवाल है कि सिंगल यूज प्लास्टिक वेस्ट के मामले में जो कचरा है उसमें, उसके जनरेशन में भारत का स्थान क्या है? तो इंडियन एक्सप्रेस के अनुसार Bharat single use plastic waste generation में टॉप हंड्रेड देशों में आता है। ओके, और भारत इस सूची में नाइन्टी फोर्थ स्थान पर है single use plastic waste generation में, यानी हम कचरा जो निकालते हैं अपने घरों से, जो सिंगल यूज वेस्ट है उसको, उसके मामले में। और एक साल में प्रति व्यक्ति उत्पादन जो है ना कचरे का, जो सिंगल यूज प्लास्टिक है वो चार किलोग्राम है। इतना ज़्यादा प्लास्टिक वेस्ट हम लोग, आप लोग ये निकाल रहे हैं। ओके, ठीक है, किसने बैन लगाया है? पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने। उसके केंद्रीय मंत्री कौन है? भूपेंद्र यादव। ओके, अगला क्वेश्चन लेते हैं और ये भी इंपॉर्टेंट है। उससे पहले आपको बता दूं कि 30 जून को सुबह 11 बजे देखना मत भूलना, मैराथन वीडियो होगा हाफ ईयरली सिक्स मंथ का, जनवरी से लेकर जून तक का टोटल करंट अफेयर्स आपके तमाम एग्जामिनेशन में काम आएंगे। और अभी तक का total current affairs PDF available हो चुका है, हर मंथ का टोटल, और इसके अलावा जून का थर्ड वीक का भी PDF आ चुका है, तो आप डाउनलोड कर सकते हैं जिन लोगों ने मेंबरशिप लिया हुआ है। वन ईयर का मेंबरशिप है, इसके थ्रू आपको मिलता है एक साल तक करंट अफेयर्स का PDF, weekly, monthly, half yearly, इस तरह के लगातार। वीकली मॉक टेस्ट भी हम लोग लेते हैं एवरी संडे को करंट अफेयर्स का, ताकि आपके करंट अफेयर्स के नॉलेज क्या है वो पता चल सके आपको। Exam based monthly test series भी आयोजित किया जाता है तमाम अलग अलग एग्जामिनेशंस के। ओके, इसके अलावा फोर्टी परसेंट डिस्काउंट है बुक्स पे और फ्री शिपिंग भी होती है। तो डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, मेंबरशिप से हजारों स्टूडेंट लाभ उठा रहे हैं।
और बहुत मामूली सी रकम है उसकी। छूट भी चल रही है 20% की, लाभ उठा सकते हैं आप। अगला question, press council of India यानी पीसीआई की पहली महिला अध्यक्ष कौन बन गई है? आंसर होगा रंजना प्रकाश देसाई, या फिर कहेंगे हम लोग जस्टिस रंजना प्रकाश देसाई। ओके, आप न्यूज़ भी देख रहे हैं, first women to head Press Council of India. तो उनको अध्यक्ष नियुक्त कर दिया गया है, पहली महिला अध्यक्ष बनी है पीसीआई की। उनके बारे में बताऊं, ये तो भारतीय प्रेस परिषद का लोगो है और ये रही रंजना प्रकाश देसाई। 72 ईयर की हैं, 72 साल की। 2011 से 2014 तक सुप्रीम कोर्ट में जज रह चुकी हैं वो। और इसी साल जो जम्मू कश्मीर में जो परिसीमन आयोग बनाया गया था उसकी हेड यही थी, रंजना प्रकाश देसाई। तो क्वेश्चन आपसे ये भी हो सकता है कि जम्मू कश्मीर का जो परिसीमन आयोग था उसका नेतृत्व किसने किया था, उसकी चेयरपर्सन कौन थे? तो रंजना प्रकाश देसाई। और अब पीसीआई की पहली महिला अध्यक्ष बन गई हैं Ranjana Prakash Desai. Press council of India के बारे में भी अब कुछ जान लेते हैं। इसका गठन कब हुआ था? 1978 में हुआ था। प्रेस परिषद अधिनियम 1978 के तहत किया गया था। और ये देश में, भारत में प्रेस के नियमन के लिए एक शीर्ष निकाय है, एक स्वतंत्र निकाय के रूप में काम करता है। इसके बाद इसका ढांचा कैसा होता है, तो पीसीआई का नेतृत्व एक अध्यक्ष करता है, प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया का चेयरमैन। ओके, और परंपरा यही है कि सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जज इसके अध्यक्ष बनते हैं और पहली बार महिला अध्यक्ष बनी है। अध्यक्ष के अलावा इस परिषद में 28 मेंबर होते हैं और उनमें से 20 जो होते हैं वे प्रेस और प्रेस एजेंसियों का प्रतिनिधित्व करते हैं। 28 सदस्य में कौन-कौन होते हैं? राज्यसभा से 2 मेंबर होते हैं, लोकसभा से 3 मेंबर होते हैं, 7 जो वर्किंग जर्नलिस्ट हैं वो होते हैं, 6 अखबारों के पत्रकार संपादक होते हैं, 6 यानी 6 न्यूज़पेपर्स के संपादक, 3 सार्वजनिक मामलों में जो ज्ञान रखता हो वो होता है, समाचार संगठन का एक व्यक्ति होता है, अखबार के प्रबंधन के व्यवसाय में लगे 6 लोग होते हैं। तो इस तरह से 28 लोगों का ये प्रेस परिषद होता है अध्यक्ष के अलावा। ओके, और सदस्यों का कार्यकाल 3 साल का होता है। प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया का काम क्या है? क्योंकि देखिए पहली बार महिला को बनाया गया है तो थोड़ा सा ये जानना जरूरी है आपके लिए कि प्रेस परिषद का काम क्या है, कैसे ये एक्ट करता है, क्योंकि एग्जामिनेशन में कोई ज़रूरी नहीं है कि सीधे यही आए क्वेश्चन कि पहली महिला। हो सकता है इसको देते हुए इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपसे पूछ दिया जाए, जैसे यूपीएससी और एसएससी वगैरह में पूछ दिया जाता है। ओके, तो प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया का काम क्या है? तो आम जनता के लिए जो न्यूज़ है उसकी गुणवत्ता को सुनिश्चित करना, ऐसे चीज़ों पर नज़र रखना जो कि सूचना या समाचार के मुक्त प्रवाह को प्रतिबंधित करते हैं, तो उन पर ध्यान देना, उन प्रतिबंधों को हटाने की दिशा में काम करना।
पत्रकारों के लिए आचार संहिता बनाना, जो न्यूज एजेंसी है उसके लिए आचार संहिता बनाना वगैरह वगैरह, ये सब काम है। और कोशिश यही कि न्यूज़पेपर जो हैं वो स्वतंत्र रूप से संचालित होते रहें। Press council of India की शक्तियाँ क्या होती हैं? किसी संपादक या पत्रकार द्वारा अगर कोई पेशे में कोई गड़बड़ी की जा रही है, पत्रकारिता का नैतिकता का उल्लंघन किया जा रहा है, तो Press council of India से शिकायत कर सकता है, मतलब आ, कोई आम व्यक्ति भी कर सकता है। और Press council of India इन शिकायतों के बारे में पूछताछ भी करता है, गवाहों को बुला सकता है, रिकॉर्ड मंगवा सकता है। ओके, और इसकी कुछ सीमाएं भी हैं शक्तियों की। इसके पास केवल प्रिंट मीडिया के मानकों को ही लागू करने की शक्ति है, केवल प्रिंट। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया उस पर इसकी शक्ति नहीं है लागू करने के लिए। डिजिटल वगैरह, रेडियो, टीवी, इंटरनेट, इन सब मीडिया जो है वो इसके अंतर्गत नहीं आता। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। थोड़ा लंबा हो गया क्या? आप लोग बताइए कि जो डिटेल बताता हूँ कैसा लगता है आपको, कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं आप। अगला क्वेश्चन लेते हैं, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 5G spectrum नीलामी को मंजूरी दी है, तो कुल कितने स्पेक्ट्रम की नीलामी की जानी है? आंसर होगा बहत्तर हजार संतानवे दशमलव आठ पाँच मेगा हर्ट्स। ओके, तो ये होनी है। और न्यूज़ आप देख रहे हैं द हिंदू में, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 14 जून को ये फैसला किया है, स्पेक्ट्रम नीलामी करने की मंजूरी दी है। और स्पेक्ट्रम नीलामी जो है वो 26 जुलाई से शुरू हो जाएगी और स्पेक्ट्रम की जो वैधता है वो 20 वर्ष की होगी, 20 ईयर तक। और इस नीलामी में खास बात ये भी होगी कि जो सूचना प्रौद्योगिकी से संबंधित यानी आईटी से संबंधित जो उद्योग हैं वो कंपनियां भी कैप्टिव नॉन पब्लिक नेटवर्क की स्पेक्ट्रम खरीद सकेंगी। ये कंपनियां अपनी ज़रूरत के मुताबिक प्राइवेट नेटवर्क स्थापित कर सकेंगी। और इससे पहले जो भी स्पेक्ट्रम की नीलामी हुई थी उसमें, यानी जैसे टू जी, थ्री जी, फोर जी, उसमें ऐसा कोई प्रावधान नहीं था। उसमें क्या होता था पहले कि केवल टेलीकॉम कंपनियां ही स्पेक्ट्रम खरीद सकती थी और वो फिर सर्विस देती थी आम लोगों को और इंडस्ट्री को भी। लेकिन इस बार खास बात है कि 5G का जो स्पेक्ट्रम है वो टेलीकॉम कंपनियों को तो नीलाम किया ही जाएगा, यानी टेलीकॉम कंपनियां इसका लाभ उठाएंगी, आम लोगों को देंगी। लेकिन जो इंडस्ट्री है बड़ी-बड़ी, जैसे टीसीएस है मान लो उदाहरण के तौर पर, तो उसे 5G नेटवर्क चाहिए अपने काम के लिए, तो वो नीलामी के जरिए खरीद सकती है वो टीसीएस। ओके, तो इस तरह का भी काम होगा। सरकार का कहना है कि इससे इंडस्ट्री को स्पेक्ट्रम लाइसेंस देने से, यानी इंडस्ट्री को जो स्पेक्ट्रम लाइसेंस दिया जा रहा है उससे काफ़ी फ़ायदा होगा आईटी इंडस्ट्री में जो एप्लीकेशंस बनाए जाते हैं। इसके अलावा इंटरनेट ऑफ थिंग्स है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, इन सब के एप्लीकेशन को काफ़ी बढ़ावा मिलेगा इन सब चीज़ों से। हालांकि टेलीकॉम कंपनियों में इस पर ने इस मामले में निराशा जताई है, क्योंकि उसका तो बिजनेस ही सीमित कर दिया गया है एक तरह से, केवल आम लोग ही होंगे और जो बड़ी इंडस्ट्री है वो अपना 5G spectrum रखेंगे। 5G network आने से क्या फ़ायदा होगा? बहुत सारे फ़ायदे होने वाले हैं और इससे जो डेटा की स्पीड है वो बहुत तेज़ हो जाएगी और इसकी वजह से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ड्राइवरलेस कार वगैरह उसके संचालन में बहुत ही फ़ायदा मिलेगा। ओके, अगला क्वेश्चन लेते हैं। क्वार्टेन गेम्स 2022 में किस भारतीय खिलाड़ी ने जेवलिन थ्रो यानी भाला फेंक में गोल्ड मेडल जीत लिया है? आंसर है नीरज चोपड़ा। न्यूज़ भी आप देख रहे हैं, शानदार उपलब्धि हासिल की है उन्होंने और गोल्ड मेडल जीत लिया है। कुरवोटेन नाम क्यों है? क्योंकि ये फिनलैंड में एक जगह है कुरवोटेन, तो वहाँ पर ये आयोजन हुआ है, तो ये उस गेम्स को कहते हैं कुरवोटेन गेम्स। ओके, तो जेवलिन थ्रो यानी भाला फेंक में उन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। 86.69 मीटर का उन्होंने थ्रो किया, ठीक है, तो उसी में ये जीत हासिल की है। और इससे पहले नीरज चोपड़ा ने पावो नूरमी गेम्स में सिल्वर मेडल जीता था, लेकिन उन्होंने अपना ही नेशनल रिकॉर्ड तोड़कर एक नया रिकॉर्ड बना लिया था। पावो नूरमी जो गेम्स हुआ था उसमें उन्होंने कितना दूर फेंका था? 89.3 मीटर थ्रो किया था इन्होंने, ओके, और अपना ही रिकॉर्ड तोड़ दिया था। तो इम्पॉर्टेंट बात है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, हाले ओपन 2022 टेनिस टूर्नामेंट किसने जीता? आंसर होगा ह्यूबर्ट हुरकाज। ओके, पोलैंड के हैं वो। न्यूज़ आप देख रहे हैं द हिंदू में, और ये रहा फोटोग्राफ इनका। तो किन को हराया इन्होंने? रूस के डेनिल मेदवेदेव को हराकर ये टूर्नामेंट जीत लिया। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस यानी इंटरनेशनल ओलंपिक डे कब मनाया जाता है? आंसर होगा 23 जून को। और थीम क्या है 2022 की? Together for a peaceful world, यानी एक साथ शांतिपूर्ण विश्व के लिए। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति वो आयोजित करती है इसे, और उसका मुख्यालय कहाँ है? अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का स्विट्जरलैंड में लुसाने में है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। संयुक्त राष्ट्र लोक सेवा दिवस यानी United Nations Public Service Day कब मनाया जाता है? आंसर होगा 23 जून को। संयुक्त राष्ट्र ने इस दिवस को घोषित किया हुआ है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, अंतर्राष्ट्रीय विधवा दिवस कब मनाया जाता है? इंटरनेशनल विडोज डे, आंसर होगा 23 जून। ओके, थीम क्या है 2022 की? Sustainable solution for widows financial independence, विधवाओं की वित्तीय स्वतंत्रता के लिए सतत समाधान। अगला क्वेश्चन, भारतीय महिला क्रिकेट टीम की पूर्व कप्तान मिताली राज पर बनी बायोपिक फिल्म का नाम बताएं। आंसर होगा शाबाश मिठू। और इस फिल्म में मिताली राज का किरदार किसने निभाया है? तापसी पन्नू ने निभाया। तो दोस्तों ये था इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स। कैसा लगा कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं, और आप ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं Sarkari Job News का, गूगल प्ले पर जाइए, Sarkari Job News सर्च करेंगे, ये लोगो दिखाई देगा और आप डाउनलोड कर लें और इससे मेंबरशिप लेकर आप शानदार तैयारी कर सकते हैं तमाम एग्जामिनेशन में करंट अफेयर्स का। और खूब सारे क्वेश्चन आ रहे हैं, शानदार इस बार तो हुआ है। चलिए अब मिलते हैं कल सुबह सात बजे।